आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये जो वीडियो है, इसका जो टाइटल है वो है Kashi Varanasi रहस्य भाग तीन, Kashi के सिद्ध। तो इसके जो Kashi Varanasi रहस्य है, ये जो सीरीज़ है, जो प्लेलिस्ट में मैंने डाल दी है, उसमें आप देखिएगा जितने भी Kashi और Varanasi के जो भी वहाँ पर रहस्य हैं उनके बारे में आपको कुछ जानकारी यहाँ पे मिलेंगी। ये ध्यान रखिएगा कि ये जो चैनल है ये साधकों को उनकी आवश्यकताओं को समझते हुए उनको क्या ज़रूरत होती है कि Sadhana करने से पहले, Sadhana के बीच में और Sadhana के बाद में जो जानकारियाँ उनके लिए महत्वपूर्ण होती हैं, उनको ध्यान में रखते हुए जितने वीडियो हैं वो मैं बना रहा हूँ। ये इसकी विशेषता है इस चैनल की, इसलिए प्रत्येक वीडियो इसमें इम्पोर्टेंट है, कोई भी चीज़ को मिस नहीं करना है, क्योंकि Sadhana में प्रत्येक जानकारी जो महत्वपूर्ण होती है वो मैंने इसमें चैनल में वीडियोज़ में वीडियोज़ के द्वारा मैं डाल रहा हूँ इसमें। क्योंकि Sadhana को कभी भी ये नहीं समझना है कि एक किसी मंत्र को लेके बस Sadhana करनी शुरू कर दी, इस तरीके से नहीं, एकांगी दृष्टिकोण नहीं होना चाहिए। Sadhana के बारे में जितने भी जो पक्ष होते हैं उन सबका अगर पता हो तो Sadhana में सफलता मिलने के चांस भी बहुत बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो जानकारियाँ होती मिलने आती हैं और सही जानकारियाँ अगर मिल गई तो उससे एक डिसीज़न मेकिंग अच्छी हो जाती है, निर्णय लेना आसान हो जाता है कि क्या चीज़ करूँ और क्या छोड़ूँ। तो ये तो इसकी बैकग्राउंड रही इस चैनल की भी और इन वीडियोस की भी। अब इसके पहले जो मैंने जो वीडियोस बनाए हैं इस Kashi Varanasi रहस्य में, भाग एक में मैंने बताया है जो पंचगंगा घाट के बारे में बताया है, जो पांच नदियों वाला तीर्थ है और पांच नदियों का संगम है। इसके बाद जो Kashi Varanasi रहस्य भाग दो है उसमें केदार घाट के बारे में बताया, केदारेश्वर शिव मंदिर के बारे में बताया, हरम पाप तीर्थ के बारे में बताया है और वहाँ पे किस प्रकार से Sadhana को करना करना से अच्छा रहता है और कैसे करनी चाहिए, ये कुछ जानकारियाँ इन दो वीडियोस में दी गई हैं। अब ये जो तीसरा वाला है कि Kashi Varanasi रहस्य भाग तीन, इसमें Kashi के सिद्धों के बारे में बता रहा हूँ। तो मैंने ये बात पिछले दो वीडियोस में भी बताई है कि जो Kashi एक प्राचीन शहर है और प्राचीन शहर तो बहुत सारे हैं इस दुनिया में, लेकिन ये कि बहुत सारे जो हैं वो उनमें से बहुत, बहुत सारे तो नष्ट हो गए हैं, लेकिन Kashi जो है वो अभी तक जीवंत और जागृत एक शहर के रूप में है। जो भी जितने भी आघात हुए इसके ऊपर उन सबको झेलता हुआ भी आज भी वो पूरा जीवित और जागृत और जीवंत बना हुआ है वो। ये इसकी विशेषता, इसकी इसकी आध्यात्मिक रहस्य बहुत गंभीर है।
आगे आने वाले जो वीडियोस होंगे उनमें भी आपको बताऊंगा कि मैं Kashi के जो ये जो गोपनीय आध्यात्मिक रहस्य है, जो कि जनरली लोगों को नहीं पता है, वो उनके बारे में मैं जानकारियाँ दूंगा। तो इस प्लेलिस्ट बड़ी महत्वपूर्ण है, इसको कोई भी वीडियोस का मिस नहीं करना है। लेकिन मैं ये जो इसका जो टाइटल है, मैंने Kashi के सिद्ध क्यों मैंने रखा है इसका, तो आप देखिएगा जो कुछ मेरे वीडियोस हैं सच्चे योगी करके प्लेलिस्ट में पड़े हैं, तीन वीडियोस उसमें मिलेंगे आपको, भाग एक, भाग दो, भाग तीन। उसमें मैंने सच्चे योगियों के बारे में बताया है वो सच्चे योगी कौन होते हैं और फिर उनकी क्या सिद्धियाँ इत्यादि होती हैं। फिर उसी में आपको अगले दो पार्ट मिलेगा जिसमें कि सिद्ध, नाथ, मुनि और ऋषि, इनके दो आपको वीडियोस मिलेंगे। इसी नाम से प्लेलिस्ट भी है। तो उसमें बताया कि जब कुंडली जागरण हो जाती है तो वो स्थिति जो आती है परमहंस की होती है, और उस परमहंस स्थिति के आगे की स्थिति सिद्ध की होती है, और सिद्ध में के आगे की स्थिति नाथ की होती है, नाथ के आगे की होती है मुनि की होती है, मुनि के आगे की होती है स्थिति ऋषि की, और ऋषि के ऊपर में जो है दिव्य माँ होती है जो संसार को पूरा कंट्रोल कर रही होती है। उन्हीं को सब चीज़ें पता होती हैं कि संसार में चल क्या रहा है। तो माता के जो है वो तो भगवान की जो शक्ति है वही है। तो ये स्ट्रक्चर अगर दिमाग में है तो आप सोच लीजिए सिद्धावस्था जो है वो कितनी ऊंची अवस्था है। वो जब आप सच्चे योगी वाले जो वीडियोस देखेंगे तो समझ में आ जाएगी कि क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। जब यहाँ पे बताऊँगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और उसमें जो बहुत डिटेल में मैंने डिटेल में बताया हुआ है उन वीडियोस में, सच्चे योगी वाले प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। तो जब मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि Varanasi एक ऐसा क्षेत्र है, Kashi एक ऐसा क्षेत्र है, स्थान है कि जहाँ पे जिसको कहते हैं स्पिरिचुअल जाइंट्स, जो आध्यात्मिक रूप से बहुत ऊंचाइयों पर पहुँचे हुए लोग हैं, वो लोग वहाँ के, उन्होंने वहाँ पे निवास किया। आने वाले तो बहुत सारे हैं वहाँ पे, शायद ही कोई ऐसा संत बचा होगा जो कि जिसने कि Varanasi में अपना विजिट नहीं किया हो, ना आया हो वहाँ दर्शन करने के लिए, या जिस भी काम से आया हो वहाँ पे दर्शन मतलब विजिट ज़रूर किया उसने Kashi को। अब उसमें से जो स्पिरिचुअल जाइंट्स, जिसमें से मैं जो ऐसे सिद्ध लोग जिनके बारे में, उनकी सिद्धियों के बारे में जानकारी पब्लिक में है, उनके बारे में मैं इस वीडियो में कुछ चर्चा करूँगा। पब्लिक के बारे में क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये KASHI क्षेत्र ऐसा है कि जब मैं सच्चे योगी वाला वीडियो देखेंगे तो समझ में आपको आ जाएगा कि यहाँ पे मतलब ये हम जो आपको जो आपको मैं वीडियो इस वीडियो में बताऊंगा कि ये ये सिद्ध है जो कि पब्लिक डोमेन में जिनकी जान जानकारी है सिद्धों की, तो क्या इसके अलावा वहाँ पे और नहीं है क्या? और भी है, लेकिन वो गोपनीय है, अननोन है, सबको दर्शन नहीं मिलते। सच्चे योगी यों के दर्शन दुर्लभ हैं और जब तक वो स्वयं में नहीं चाहते हैं कि दर्शन हमको हो, तब तक किसी कोई भी आदमी उनके दर्शन नहीं कर सकता। ये मैंने अपने सच्चे योगी वाले वीडियो में भी बताया है। मेरी एक पुस्तक जो कि अमेज़न में अवेलेबल भी है और जो है कि Secrets of a Yogi beyond awakening of Kundalini, उसमें मैंने प्रीफेस में भी यही बात बताई है कि जो सच्चे योगी है उनको जब तक वो स्वयं में ना चाहें कोई उनको जान नहीं सकता। तो उस दृष्टिकोण से, उस मतलब परिभाषा से अगर देखें तो ये मतलब आपको कोई इनको ज़रूरत ही नहीं है कि किसी को बताने की कि मैं सच्चा योगी हूँ। तो इनके दर्शन दुर्लभ होते हैं और अगर हो भी जाएं तो जब उनकी माया इस प्रकार से होती है कि वो जो है वो लोग उनको पहचान नहीं सकते जब तक कि वो स्वयं ना चाहें। तो ऐसे योगी वहाँ पे Varanasi में हैं और जो कि शरीर के रूप में भी मिल जाएंगे और उसी प्रकार से वो जो है अदृश्य रूप से भी वहाँ आते हैं और जाते रहते हैं, इनविजिबल वर्ल्ड से भी आते रहते हैं। लेकिन मैं अगर उनके बारे में चर्चा करूँगा तो फिर वो बात हो जाएगी कि जो कि कुछ लोग ऐसा होता है कि प्रमाण ही ढूंढते रहते हैं कि अगर भगवान का भी प्रमाण चाहिए तो उनको कोई आर्कियोलॉजिकल प्रमाण चाहिए या कुछ ऐसा मतलब उनको प्रमाण चाहिए कि जो कंक्रीट हो गई है वो उसको जब तक वो उनके उनकी साइंस साइंस साइंटिफिक परिभाषाएं उन्होंने अपनी खुद ही गढ़ ली होती हैं कि जो हमको इसी रूप में ही हमको अगर कोई चीज़ मिलेगी प्रमाण तो हम मानेंगे उसको। लेकिन अध्यात्म का क्षेत्र को ऐसे लोगों को समझ में नहीं आता है, क्योंकि वो जब तक Sadhana नहीं करेंगे तो ऊपर से भगवान को समझा भी नहीं जा सकता है। जब इस भगवान ने ही सारी सृष्टि की रचना करी, जो कि मेरा वीडियो है संसार की रचना, उसमें सारी मैंने बात बताई है कि माता ने कैसे सृष्टि की रचना करी, शुद्ध सृष्टि अशुद्ध सृष्टि की रचना करी, और उस वो अशुद्ध सृष्टि अशुद्ध जो सृष्टि है उसका एक पार्ट जिसमें हम लोग रह रहे हैं, अनंत ब्रह्मांड उन्होंने बनाया, उस एक ब्रह्मांड में से भी एक हमारी जो पृथ्वी लोक है जहाँ हम लोग रह रहे हैं। भगवान का सभी अंश है, उन्होंने ही स्वयं को दो हिस्सों में डिवाइड किया और खुद गुरु बने, खुद ही शिष्य बने।
इसी तरह से ही सारी दिव्य लीला चली है। ये बात मैंने दिव्य ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति वाले वीडियो में बताई है। तो खैर, चूँकि एक प्रमाणिक ही चीज़ चाहिए तो कुछ ऐसे जो कि मतलब पब्लिक डोमेन में प्रमाण है सिद्धों के, उनके बारे में जिन जिनके हैं उनके बारे में आप लोगों को विशेष रूप से बता रहा हूँ। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वहाँ पे जो जो संत लोगों ने आए वहाँ पे विज़िट करी, अगर हम हम हमारे पास उनका कोई प्रमाण नहीं है सिद्धियों का और उनके सिद्ध होने का, तो इसका मतलब ही नहीं कि सिद्ध नहीं है वो। उन्होंने उनका प्रमाण हमको मिला नहीं, या उन्होंने बताया नहीं, या उन्होंने दिया नहीं, ये जाना चाहिए। मुझे लगता है प्रत्येक संत जो भी आया वो आदरणीय है वहाँ पे, ये ध्यान रखना है। उसमें से जिनके प्रमाण हैं उनके बारे में मैं कुछ लोगों के जो प्रमाण उपलब्ध हैं और वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। और उसमें से मैं जो हूँ एक जो प्रारंभ करूँगा उसमें से एक तैलंग स्वामी जो है एक सिद्ध संत, उनके बारे में बता रहा हूँ पहले। ये इनकी जो कि आयु जो कि बताई जाती है 280 साल के करीब आयु थी, और इनका जो आकलन किया गया है वो एज का वह 1607 में ये जन्म हुआ था इनका, और अठारह सौ सतासी में इनकी जो है इन्होंने जल समाधि ली थी। और ये जो है ये Varanasi में जो है पंचगंगा घाट में वहाँ पे इन्होंने अपने जीवन का जो अंतिम समय था वो वहाँ पे बिताया। मतलब जीवन 280 साल का था मेरे ख्याल से, मुझे ये एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, लेकिन उन्होंने कई दशक वहाँ पे उन्होंने बिताए Varanasi में, और पंचगंगा घाट में आखिर में आके वो रहने लग गए थे। पंचगंगा घाट पे जो मैंने वीडियो बनाया है, वीडियो नंबर ये है जिसमें कि हाँ वन थर्टी सिक्स है वीडियो नंबर पंचगंगा घाट का, Kashi Varanasi रहस्य भाग एक। उसमें मैंने इनका बताया कि तैलंग स्वामी मठ है वहाँ पे, वहाँ पे रहते थे। और इन्होंने जो है जो Sadhana करते थे ये गंगा नदी में जाके गहराई में जाके वहाँ पे Sadhana करते थे, यानी पूरा नदी में डूब के Sadhana करते थे और कई कई दिन तक भी Sadhana करते थे, निकलते नहीं थे वहाँ से। सिद्ध होने के जो प्रमाण जो आपको बता रहा हूँ। और दूसरा कि अंग्रेज़ों में, अंग्रेज़ों के काल में चूँकि ये थे, तो वहाँ पे चूँकि ये अक्सर नग्न जो है वो अवस्था में घूमते थे ये, इनको शरीर का बोध अपना नहीं रहता था, मतलब भगवान के जो है अपने ध्यान में इस तरीके से रहते थे। तो इनको जब टोका गया था और इनको किसी अंग्रेज़ ने इनको जेल में भी डाला था, और जेल में डाला तो वो जेल में सलाखों में डालने के बाद में थोड़ी देर बाद ये देखा कि वो वहाँ पे कमरे में नहीं है और बाहर घूम रहे हो।
और फिर जेल से भी बाहर निकल गए। तो ऐसा कई बार जब हुआ तो जिसने भी ये, जो भी अंग्रेज़ अधिकारी होगा, उन लोगों को समझ में आ गया कि ये सिद्ध हैं, इनको परेशान ना किया जाए। तो फिर इनको कोई, किसी ने इनको फिर उसके बाद परेशान नहीं किया। ये चीज़ें जो हैं, इसके अलावा इनका एक ये है कि एक बहुत बड़ा शिवलिंग था, बहुत हैवी, वो आज भी तेलंग स्वामी मठ मठ में जो है स्थापित है और ये ये उसको उठा के ले आए थे नदी से निकाल के, बहुत भारी और सीढ़ियों से चढ़ते हुए अपने कंधे पर रख के ऊपर तक चले गए थे ये। ये इनकी कुछ बात मैंने बताई। डिटेल तो इनके बारे में बहुत सारी मैं बता सकता हूँ, लेकिन ये कि ये एक ऐसी मतलब सिद्ध संत थे जिनके बारे में मतलब Varanasi और KASHI को अपने ऊपर गर्व होता है कि ऐसे लोग भी वहाँ पे रहे। इनको चलता फिरता शिव, वॉकिंग शिवा, इनको ये भी इनके नाम दिया गया था। और रामकृष्ण परमहंस जो थे वो भी इनसे मिलने आए थे। रामकृष्ण परमहंस जो कि स्वामी विवेकानंद के जो गुरु रहे थे वो भी इनसे मिलने आए थे। ये इनके बारे में कुछ जानकारी मैंने आपको दी। बाकी बाबा कीनाराम के बारे में आपको एक बताऊंगा। बाबा कीनाराम तो खैर अघोरी हैं, उनके बारे में जो अघोर पंथ वाले हैं वो सभी जानते हैं, लेकिन जो ये ये भी इनकी आयु भी करीब समझ लीजिए 170 साल तक जिंदा रहे थे और 1601 में ये इनका जन्म हुआ था ये। और इनके जो बाब इनके जो गुरु थे उनका नाम था बाबा कालूराम। कहते हैं कि जो इनका जो गुरु थे बाबा कालूराम, ये जो बेसिकली थे ये जो दत्तात्रेय जी जो है गुरु दत्तात्रेय वो थे ये। उनका उन्होंने ही जो है रूप बाबा कालूराम का रखा था और इनको अघोर पंथ की शिक्षा दी थी। जो है गुरु दत्तात्रेय के बारे में कभी मौका मिलेगा तो ज़रूर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। तो ये जो बाबा कीनाराम जो थे, इन्होंने वहाँ बनारस में एक जगह रविंद्रपुरी है, यहाँ पे इनका ना ये जो है बाबा कीनाराम स्थल के नाम से वहाँ पे इनका एक आश्रम भी है। वहाँ पे अघोर पंथ से संबंधित जो वहाँ पे उन्होंने जो भी वहाँ पे उनका स्थान है, वहाँ पे एक क्रीम कुंड भी है और उसका भी काफ़ी महत्व माना जाता है। और बाकी मतलब बाबा कीनाराम एक सिद्ध थे, इनके बारे में कई प्रकार की जानकारियाँ हैं जो कि सिद्ध उनको मतलब ये सिद्ध थे इस बारे को मतलब प्रमाणित करती है कि सिद्ध थे ये। अघोर अघोर पंथ के लोग इस बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये किस प्रकार के ये सिद्ध थे ये। इसके अलावा जो है श्यामाचरण लाहिड़ी, ये 1828 में इनका जन्म हुआ था और अठारह सौ पंचानवे तक ये रहे थे।
ये जो थे, जो लोग क्रिया योग को अभ्यास करते होंगे या जानते होंगे, समझते होंगे, वो सब जानते हैं इनको। और ये गृहस्थ जो थे, गुरु थे और क्रियाओं की शिक्षा देते थे। और इनको जो है श्यामाचरण लाहिड़ी जी को इनको लोग मतलब इनका जो पॉपुलर नेम था वो था लाहिड़ी महाशय। ये जो है चौसट्टी घाट एक जगह है घाटों में, वो जो, जो Varanasi में, तो वहाँ पे चौसट्टी घाट एरिया में ये रहते थे। वहाँ इनका मकान है। और आज एक, एक अगर आप शहर की तरफ से जाएंगे तो एक गली आएगी, तो उसका गली का नाम भी यही है, श्यामाचरण लाहिड़ी रोड। उससे होते हुए वहाँ तक पहुँचा जा सकता है। तो ये इनके जो शिष्य थे वो युक्तेश्वर गिरी जी थे, और युक्तेश्वर गिरी, गिरी जी के जो शिष्य थे वो योगानंद जी थे। योगानंद जी जो जो कि मतलब विश्वविख्यात क्रिया योग के गुरु हैं, और इस समय तो नहीं है, लेकिन उनका जो संस्था है वो पूरे दुनिया में जो क्रिया योग की शिक्षा दे रहे हैं और हज़ारों लाखों लोगों का कल्याण कर रहे हैं वो लोग। योगदा सत्संग सोसाइटी, मुझे नाम याद आ रहा है, वाई एस एस करके है, वो इन्हीं की जो यो, योगानंद जी की जो है उन्होंने ही इसको स्थापना करी थी और वो सोसाइटी आज भी काम कर रही है। इनमें जो था खास बात है कि मैं लाहिड़ी जी के मतलब इसमें यह था कि क्रिया योग में यह है कि जितना भी ये सरेंडर टू गुरु, ये इसके लिए इम्पोर्टेंट एक मतलब इनके क्वालिफिकेशन है कि जो आध्यात्मिक उन्नति के लिए गुरु के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित होना आवश्यक है। ये क्रिया योग के लिए जो था, मतलब जो करते हैं वो इस बात को समझते हैं, ये क्रिया योग वालों के लिए एक इम्पोर्टेंट एक पॉइंट है ये। अब रही बात की श्यामाचरण लाहिड़ी जी, तो ये सिद्ध मतलब इनके था कि ये जब Sadhana करते थे, जब भी करते थे अपने घर में, तो ये शून्य में आसन लगाते थे, यानी कि जो धरती होती है उससे कई फीट ऊपर ये उनका आसन रहता था अपना। ये सब इनके सिद्धावस्था के लक्षण बता रहा हूँ आपको। इसके बाद फिर मैं आपको बता रहा हूँ जो है कबीरदास जी के, बाबा कबीर। इनके बारे में तो प्रत्येक व्यक्ति जानता है कौन थे। ये करीब पंद्रहवीं शताब्दी में, शताब्दी में ये वहाँ पे Varanasi में पैदा हुए थे और एक मुस्लिम जुलाहे के घर में इनका पालन पोषण हुआ था। इनके जो गुरु थे वो भक्ति मार्ग के जो संत थे रामानंद, वो थे। रामानंद जी भी यही बनारस में रहते थे और इस पंचगंगा घाट में रहते थे।
ये जो है इन्होंने जो है अपने गुरु रामानंद जी से जो भी उनके मुख से जो शब्द निकला राम, उसको उन्होंने उसको अपना गुरु मंत्र मान लिया था और उसी को वो गुरु मंत्र आजीवन उन्होंने उसको माना। बट उनके जो राम होते हैं वो मतलब एक निर्गुण निराकार ब्रह्म, वो राम थे, उसको ये माना इन्होंने। और ये कबीर चौरा एक जगह है Varanasi में, वहाँ रहते थे। अगर कभी मौका मिले किसी को Varanasi जाने का, KASHI जाने का, तो बाबा कबीर के जन्म स्थान है और इन सब उनके तीर्थ का ज़रूर भ्रमण करना चाहिए। वो भी एक अभूतपूर्व कहना चाहिए, एक उच्च कोटि की आध्यात्मिक चेतना से भरी हुई जगह है, वहाँ ज़रूर जाना चाहिए। और इन इनकी जितनी जो भी उन्होंने बातें कही, जिनके पॉइंट्स कहते हैं, इनकी जो रहस्यवादी जो भी उन्होंने बातें कही, उसको एक कंपाइल करके एक पुस्तक के रूप में बनाया गया, उसको बीजक कहते हैं। और ये निर्गुण ब्रह्म के जो है मतलब उपासक थे और निर्गुण ब्रह्म की बात करते थे। खास बात ये थी कि ये भेद से अभेद, यानी द्वैत से अद्वैत में ये अद्वैत की बातें करते थे। सब एक हैं। जो जब मतलब सोच लीजिए कि द्वैत से अद्वैत एक बहुत बड़ा एक कॉन्सेप्ट है, जो कि जो कि मतलब कहना चाहिए दर्शन वालों के लिए, शास्त्रार्थ करने वालों के लिए ये बहुत ही एक फेवरेट कहना चाहिए, एक तरीके का एक लाइन है और दर्शन है जिस पे बहुत लोग लंबी लंबी बातें कर सकते हैं और करते हैं और उस पर टिप्पणी भी करते हैं और अपने आप को जो है समझते हैं कि वो अद्वैत को समझने के प्रयास कर रहे हैं। लेकिन जो बाबा कबीर थे, ये उस अद्वैत को हासिल कर चुके थे। अद्वैत को जो हासिल कर लेगा वो समान दृष्टि उसमें आ जाएगी, सबके लिए एक सा हो जाएगा वो। यानी ये समझ लीजिए कि फिर उसके लिए पूरी दुनिया एक मंदिर जैसे हो जाएगी, सबको देखेगा एक समान। तो जो कि इतनी व्यापक दृष्टिकोण इनका विकास हो गया था, और ऐसा तभी हो सकता है जब कुंडली जागरण हो जाए किसी की, सिद्धावस्था प्राप्त हो जाए, तभी ऐसा हो सकता है, उसके पहले ऐसा नहीं हो सकता। फिर जो इनके विचार आए वो इसी वजह से, जो कि उन्होंने सत्य के दर्शन कर लिए थे, उस निर्गुण निराकार ब्रह्म के दर्शन कर लिए थे, उस अद्वैत की स्थिति को प्राप्त कर चुके थे, इसलिए इनकी बातें जितनी भी थीं जो द्वैत की बातें करने वालों के लिए मतलब कठोर बातें की तरीके से लगती थी। तो इसलिए इनके जितने भी मतलब कहना चाहिए प्रवचन थे या कहिए जो भी उन्होंने बातें कही समाज के लिए, वो सारी की सारी जो थी मतलब कठोर तरीके से जो गलत चीज़ें हो रही थी उनके ऊपर प्रहार करती थी। इसलिए उनको एक, इनके कहा जाता है कि ये विद्रोही थे। तो विद्रोही से अधिक ये सत्यवादी थे, ये कहना चाहिए। जब असत्य दुनिया में कोई सत्य की बात करेगा तो वो विद्रोही हो ही जाएगा वो। लेकिन ये चीज़ थी इसकी, इनके बातों से पूरी सोसाइटी, पूरा समाज, उसको उन्होंने बहुत ज़्यादा कहना चाहिए प्रभावित किया और एक नई तरीके की लोगों को सोचने के लिए दृष्टि प्रदान करी। इनका मतलब इनकी जो पोइम्स हैं वो आदि ग्रंथ में, आदि ग्रंथ मतलब जो कि सिख धर्म का एक पवित्र शास्त्र है, उसमें गुरु नानक ने और गुरुओं ने उसमें बहुत सारे उसके अंदर में जो इस तरीके के सिद्ध लोग थे उन सबों की वाणी को उसके अंदर में कलेक्ट किया, कलेक्शंस भी करे हैं। तो उसमें इनकी भी बहुत सारी पोइम्स आदि ग्रंथ में भी अवेलेबल हैं। तो इस समय जो कबीर पंथ है वो उनकी सारी टीचिंग्स को फॉलो करता है, बाबा कबीर की। ये भी एक सिद्ध थे और सिद्ध का एक प्रमाण यह है कि जब इनकी मृत्यु हुई, जिसके बारे में बहुत ही मतलब प्रसिद्ध जो दृष्टांत है वो ये है कि जब मृत्यु होने के बाद में जब इनको इनके शव को कपड़े से ढके हुए थे तो और ये बात विवाद हो रहा था कि हिंदू लोग कह रहे थे कि इनको हम शमशान में ले जाके जलाएंगे शव को, और मुसलमान कह रहे थे कि हम इनको कब्रिस्तान में ले जाके इनको दफनाएंगे वहाँ पे। लेकिन जब उसमें जब विवाद बढ़ा और चद्दर को हटाया गया तो वहाँ पे उनके शव की जगह फूल मिले और फिर उन फूलों को उन, उन लोगों ने अपने अपने तरीके से फिर उसको उसी तरह से उसको जो भी उसका क्रियाएं थी वो करी उनके शिष्यों ने। तो ये सब बातें कहाँ से आ रही हैं? ये सब सिद्धावस्था के लक्षण हैं। बाकी की कबीर, बाबा कबीर आज भी अपने जो जो शिष्य हैं, योग्य शिष्य हैं उनके, जो उनको मानते हैं, उनको आज भी मार्गदर्शन करते हैं, सूक्ष्म रूप से करते हैं उनको। ये सब बातें जो हैं तब समझ में आएंगी जो Sadhana करेंगे। Sadhana करने वालों के बाद समझ में आ जाएगी। तो मैंने आपको तैलंग स्वामी जी के बारे में बताया, बाबा कीनाराम के बारे में बताया, बाबा कबीर के बारे में बताया, श्यामाचरण लाली जी के बारे में बताया। अब मैं आपको एक जो सिद्ध संत हैं, बहुत ही प्रसिद्ध संत हैं, लेकिन उनके बारे में जानकारी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, ये बड़ी विचित्र बात है। जबकि ख़ास तौर पे विदेशों में उन और विदेशी बहुत सारे लोग उनके पास आते थे और उनका इंटरव्यू वगैरह लेते थे और जो सिद्धियाँ जो कि ओपनली डिमॉन्स्ट्रेट करते थे उनको वो लिखते थे, अपनी बुक्स में भी लिखी हैं। तो वो जो संत हैं उनका नाम है जो बाबा विशुद्धानंद। ये अठारह सौ तिरपन में पैदा हुए और उन्नीस सौ सैंतीस तक जीवित रहे।
ये एक सिद्ध थे और ये बहुत ही ऐसे कम सिद्ध आपको ऐसे मिलेंगे। बाकियों की सिद्धियों के बारे में तो आपको पता चलेगा कि हाँ वो ऐसा करते थे या किसी ने देखा था उनको कि उसने मतलब रिकॉर्ड किया उस चीज़ को। लेकिन ये थे कि वो डिमॉन्स्ट्रेट कर देते थे, सिद्धियों को डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे। जैसे कि वो क्या करेंगे कि किसी भी जैसे कहना चाहिए कि कोई रुई के टुकड़े में मान लीजिए कि उन्होंने कहा कि चलो हम इसमें गंध किसी भी चीज़ की बनाते हैं, कि मान लो कि एक गुलाब की बनाई और फिर उससे कहा कि अच्छा हम गुलाब हटा देते हैं, इसमें हम चमेली की बना देते हैं। इस तरीके से विभिन्न पुष्पों की चीज़ों की वो कर सकते थे और ओपनली करते थे पब्लिक में। और वो क्यों कर पाते थे? वो इसलिए कर पाते थे कि उन्होंने, उनको ये परमिशन थी अपने गुरु से और जो दिव्य माया उनसे कि हाँ ये करो। और उनका सिद्धियों को डिमॉन्स्ट्रेट करने का जो पर्पस था वो ये था कि जो भारतीय जो आध्यात्मिक विज्ञान है वो कितना ऊंचा है, इस बारे में पूरी दुनिया को पता चले, इसलिए वो करते थे। वो इनका एक आश्रम है जो कि मतलब जो बनारस में आने वाले जो टूरिस्ट हैं वो घाट में, दशाश्वमेध घाट में आरती देखेंगे और थोड़ा बहुत भ्रमण करेंगे, लेकिन इनके बारे में आपको बहुत कम जानकारी मिलेगी। बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो कि इनके आश्रम का पता भी जानते होंगे। सिद्धों की एक खास बात होती है, सिद्ध स्थान की खास बात होती है कि वो वीरान से रहेंगे आपको, क्योंकि वहाँ पे माया का वो नहीं रहेगा ना। माया का मतलब जाल कहना चाहिए, वो वहाँ नहीं रहेगा। और जो माया के जाल में फंसे हुए लोग हैं वो इसलिए वहाँ जा नहीं पाते हैं। यानी कि जो थोड़ा सा कहना चाहिए Sadhana करने वाले लोग हैं और इस तरफ उनका इंक्लिनेशन है, यानी साधक लोग, वो लोग वहाँ शायद शायद पहुँच भी जाएँ। इसलिए मैं शायद ये वीडियो भी बना रहा हूँ। इनकी डिटेल इनके बारे में और बताना, और बहुत सारी चीज़ें हैं इनके बारे में, तो उसके बारे में बताऊंगा तो कई वीडियो बन जाएंगे। वो प्रयास करूंगा आगे बनाने का। तो ये भी बाबा विशुद्धानंद भी वहीं बनारस में ही रहे और वहाँ पे फिर वहीं पे रहे और इन्होंने अपने सिद्धियों का पूरा जो है लोगों को दिखाया भी, समझाया भी। लेकिन इन्होंने बहुत कम शिष्य बनाए। इनके शिष्यों के जो क्राइटेरियाज थे बनाने के बहुत ऊंचे थे। इनको जो भी इनसे अगर कभी कोई कहे भी कि हाँ भाई मुझे दीक्षा प्रदान कर दीजिए, तो पहले तो उसको मन ही नहीं करेगा दीक्षा मांगने का किसी से इनसे। लेकिन अगर कोई इस तरह से प्रयास करे और कहे कि हाँ उन्हें दीक्षा प्रदान करें, तो ये जो है उस दीक्षा के लिए जो अर्जी होती है उसको रिटर्न, उसको जो इनका जो कहना चाहिए जो जहाँ पे इनका गुरुओं का आश्रम है वो तिब्बत में, वहाँ पे सूक्ष्म रूप से भेज देते थे। और वहाँ से जब उनके पास वो आ जाता था कि हाँ कि परमिटेड है, परमिशन मिल गई है, तब उसको ये दीक्षा प्रदान करते थे। तो ये जो कागज़ भेजे जाते हैं लेटर्स, वो रिटर्न जाते थे, लेकिन वो जब लिख लेते थे वो उसको हवा में छोड़ देते थे, वो अपने आप गायब हो जाता था। और उसके बाद दो चार पाँच रोज़ बाद जब उनको वहाँ से परमिशन मिलती थी तो वो कागज़ इनके सामने जैसे आसमान से टपक के नीचे सामने गिर जाता था, with signature of his guru कि हाँ भाई परमिटेड, इनको दीक्षा दे दीजिए। ये बात कितनी अविश्वसनीय लग रही होगी ये, लेकिन यही सब है। और वायुगमन करते थे ये अपने अपने आश्रम से लेके और ये तिब्बत जो है वहाँ तक चले जाते थे। जहाँ भी इनको जाना होता था वहाँ ये चले जाते थे। कई लोगों ने इनको देखा भी है कि वायुगमन करते हुए अपने आश्रम से निकले अपने साधना कक्ष से, और उसके बाद थोड़ी देर हवा में रहे, उसके बाद वो हवा में विलीन हो गए। ये सब रिकॉर्डेड है सारी चीज़ें। तो ये जो बातें मैंने बताई है, अब ये बात आपको मैं बता रहा हूँ तो आप खुद ही समझ लीजिए कि जो टॉप लेवल ऑफ टीचर्स, आध्यात्मिक गुरु, वो Varanasi में रहे, तो ऐसी कोई ख़ास बात तो होगी इस जगह में कि वो वहाँ पे क्यों रहे, किसी और जगह में क्यों नहीं पूरे जगह में जाके रह लिए वो। बाबा शुद्धानंद का मैंने आपको बता दिया, ये ये किस प्रकार के सिद्ध थे। लाड़ी जी का बता दिया आपको, जो कि अपने आप में मतलब टॉप मोस्ट क्रिया योग के गुरु थे। बाबा कीनाराम का बता दिया आपको, टॉप मोस्ट अघोरी गुरु थे। तेलंग स्वामी जी का बता दिया, जो कि टॉप मोस्ट कहना चाहिए कि अपने समय के जो है अपने सिद्ध थे। और बाबा कबीर का आपको बताया, जो कि मतलब निर्गुण निराकार ब्रह्म की टॉप मोस्ट गुरु हैं। तो ये सारे जितने टॉप के गुरुज थे वो सारे के सारे Varanasi में क्यों आके रहे? अब इस प्रश्न को मैं ये छोड़ दे रहा हूँ। नेक्स्ट जो वीडियो आएगा मेरा वो आएगा, उसमें आपको मैं बताऊंगा कि ये जो है इसके और क्या रहस्य हैं, और वो रहेगा Kashi Varanasi रहस्य भाग चार, उसको ज़रूर देखिएगा। तब उसमें आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि ये सब लोग क्यों रहे वहाँ पे। ये तो मैंने आपको सिद्धों का नाम बताया, इसके अलावा और भी बहुत सारे जो कि वहाँ पे बहुत ऊंचे दर्जे के संत लोग थे वो भी रहे वहाँ पे, और कितने लोग आए वहाँ पे और थोड़े दिन थोड़े दिन रहे, सब वहाँ पे चले गए। उसके बाद जैसे आनंदमयी माँ है और फिर उसके बाद आदि शंकराचार्य भी वहाँ आए, रामानुजाचार्य भी जी भी आए और माधवाचार्य भी आए, नामदेव आए, ज्ञानेश्वर आए, वल्लभाचार्य आए, चैतन्य महाप्रभु आए। इस तरीके के बड़े बड़े जो सेंट्स थे क्यों आए वहाँ पे? क्यों वहाँ पे ये लोग कुछ वहाँ पे रहे, कुछ लोग आए और चले गए? तो जिनकी मैंने अभी चर्चा करी सिद्धों की, वो वहाँ यहाँ के रेजिडेंट्स थे, मतलब रहने वाले थे। उन्होंने KASHI को चुना। तो आप नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिएगा, उसमें और आपको ग्रह समझ में आएंगे तो और स्पष्ट हो जाएगी कि क्यों वहाँ पे आए। और जब इतनी बड़ी आध्यात्मिक वहाँ पे कुछ बात है जिसकी वजह से ये लोग वहाँ रहे, तो वही एक आध्यात्मिक शक्ति है। लोग जो समझ नहीं पाते हैं, लेकिन उनको कुछ लगता है कि वहाँ पे पहुँचने पे कुछ डिफरेंस लग रहा है उनको। जो वहाँ की KASHI की ये कहते हैं मस्ती वाली बात है, वो वहाँ पे क्यों आती है, इसी आध्यात्मिक चीज़ों की। वो आपको आंसर्स मेरे नेक्स्ट वीडियोज़ में मिलेंगे। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।